सो हेलो बच्चों, मैंने कुछ वीडियोस देखे हैं अभी, आ, कुछ कुछ बड़े नाम भी हैं। मेरी कोशिश रहती है मैं किसी को क्रिटिसाइज ना करूं, मेरी कोशिश रहती है अननेसेसरी किसी और की बातों में ना पड़ा जाए, लेकिन थोड़ा सा मुझे हर्ट किया ये, और वो ये था कि तुक्का लग, कैसे लगाया जाए, ऐसे वीडियोस भी आ रहे हैं। अगर ऐसे वीडियो कोई काउंसलर या कोई you know management का बंदा बोल रहा है तो मुझे समझ में आता है, लेकिन जो NEET का टीचर है, NEET एंट्रेंस एग्जामिनेशन का अगर कोई टीचर है और जेन्युइन टीचर है, वो ऐसी बात बोलता है तो बहुत बुरा लगता है और लगता है क्या कर रहे हैं बच्चों के साथ। हम लोग यूट्यूब चैनल चलाते हैं, बच्चों को इन्फॉर्म करते हैं, ऑफकोर्स कोशिश रहती है कि अच्छा कंटेंट हो तो ज़्यादातर बच्चे इसको पसंद करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ये एम रहता है, रहना भी चाहिए because आप मेहनत कर रहे हो बिना किसी पैसे के। लेकिन ये थीम देना कि तुक्का ऐसे लगाएं, तुक्का वैसे लगाएं, ये बच्चों के साथ इनजस्टिस है, सुसाइडल है, और आ, मुझे लगता है कि ये बच्चों के साथ इनजस्टिस है। बच्चों को बरगलाना हिंदी में बोला जाए तो है, मिसलीड करना बोला जाए तो कह सकते हो, क्योंकि NEET एंट्रेंस एग्जाम की बात कर रहे हैं यार। अगर हम 610 भी ऑल इंडिया का कट ऑफ मानते हैं, वो भी आखिरी राउंड में, तो 610 का मतलब होता है, पता है आपको, इसका मतलब होता है परसेंटेज में निकाला जाए तो 84.7%। जिस एग्जाम का 85% कट ऑफ जा रहा है, 85% कट ऑफ जा रहा है, उस एग्जाम में आप कहते हो इस तरह से तुक्का लगाओ, ये जुगाड़ करो, ऐसे कर लो। अरे सर इम्पॉसिबल है। 85% को अगर मैं डिवाइड कर दूं चार पार्ट में तो 21%, और 21% को अगर मैं 720 में करूं तो 152 मार्क्स ऑन एन एवरेज सारे सब्जेक्ट में आपको चाहिए। 152 मार्क्स। इसमें आप तुक्का कैसे लगाओगे यार? 150 में बोल लो, 180 का पेपर होता है तो 150 यानी 30 नंबर केवल आपने छोड़ा है, 30 नंबर छोड़ा है या कुछ क्वेश्चन गलत किया है, और वो सिर्फ 7 क्वेश्चन में कंप्लीट हो जाता है। 30 नंबर 28 नंबर हो जाता है, एक आध गलत वलत हो जाता है उसमें। तो आप जब 45 में 38 करके आते हो या 40 करके आते हो तो आपका सिलेक्शन श्योर नहीं है, वो भी आखिरी राउंड में जाता है। जब आप 45 क्वेश्चन में से 50 होता है, उसमें 45 हमें करना होता है, उस 45 में से 40 करते हो लगभग लगभग, तब आपका सिलेक्शन होता है, वो भी बॉटम रैंक के साथ, वो भी थर्ड राउंड में, वो भी मॉपअप राउंड में, वो भी कई कई बार स्टेट में। यानी 5 क्वेश्चन छोड़ने पे भी हम श्योर नहीं है।
चारों सब्जेक्ट में बीस क्वेश्चन पे। और वहाँ पे कोई टीचर, कोई यूट्यूबर आपको बोल रहा है कि यार तुक्का लगाने का तरीका मैं बता देता हूँ, तुक्का ऐसे मस्त लगाओ, तुक्का वैसे मस्त लगाओ, ये बिल्कुल इनजस्टिस है बच्चों के साथ। मैं बिल्कुल किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, प्लीज़ किसी के साथ कनेक्ट भी मत करना कि इनके बारे में सर ने बोला, ऐसा कुछ नहीं है। मैं इसलिए वार्न कर देना चाह रहा हूँ एटलीस्ट अपने स्टूडेंट को कि बिल्कुल तुक्का नहीं लगाएँगे, तुक्का लगाएँगे तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन नहीं होगा। एटी फाइव परसेंट मिनिमम चाहिए मार्क्स आपको, वन फिफ्टी टू मिनिमम मार्क्स चाहिए आपको एक सब्जेक्ट में on an average if you are unreserved, even if you are EWS या ओबीसी, इसी के आसपास। एस सी एस टी में आते हो तो भी परसेंटेज इतना कम नहीं है कि उसमें तुक्का चल जाए। JEE का एग्जाम नहीं दे रहे हैं आप कि पचास परसेंट मार्क्स भी लेके आ गए तो रैंक आ जाती है। आप NEET का एग्जाम दे रहे हैं, इसकी इंपॉर्टेंस को समझिए। पच्चीस लाख बच्चे के आसपास होते हैं और इसमें कोई समझा रहा है हमें कि ऐसे तुक्का लगाओ वैसे तुक्का लगाओ, गलती से भी नहीं, गलती से भी नहीं, गलती से भी आप तुक्का मत लगाना। आई होप क्लियर हो गया होगा। सो बस यही पर्पस था इस वीडियो का। Thank you very much. अगर चैनल पे आप नए हैं, पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब जरूर करिएगा।